कर्मचारियों ने टारिगेट से ज्यादा किया सेल, महिला बॉस ने उनके पैर धोकर किया समानेत कर्मचारियों को उनके बेहतरीन काम के लिए बोननस मिलते तो आपने देखा होगा लेकिन क्या कभी ऐसा देखा है कि बॉस अपने करमचारियों के बेहतरीन परफॉर्मेन से खुश हो कर उनके पैर धो रहा हो? नहीं ना, लेकिन चीन में कुछ ऐसा ही देखने को मिला है यहां एक कॉसमेटिक कंपनी की दो महिला अफसरों ने बेहतरीन काम के लिए अपने आठ करमचारियों के पैर धो कर समानेत किया यह घटना 2 नवंबर की है मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक करमचारियों के सम्मान के लिए बाकाइदा एक कारेक्रम का भी आयूजन किया गया था जिसमें करमचारियों के पैर धोने के अलावा कंपनी की प्रेसिडिन्ट और एक अन्य महिला अधिकारी ने हाथ जोड़कर उनका अभिवादन किया दरसल करमचारियों को कंपनी की तरफ से जो टार्गेट दिया गया था उससे कहीं अधिक उन्होंने सेल किया था इससे कमपनी को अच्छा खासा फायदा हुआ था यहीं वज़े है कि करमचारियों का कुछ अलग तरीके से सम्मान किया गया कमपनी का कहना है कि करमचारियों को Award of the Year तो सब ही देते हैं लेकिन हमारा यह अनोखा सम्मान करमचारियों का होसला और बढ़ाएगा मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक कई लोगों ने कमपनी के इस अनोखे प्रयास की सराहना की है तो वहीं कई लोगों ने इसकी आलोचना भी की है सोशल मीडिया पर एक यूजर ने लिखा है कि यहां एक उपलब्धी है जिसे करमचारी अपने रिजियमे में रख सकते हैं वहीं एक अन्य यूजर ने लिखा है कि करमचारियों के पैर धोने से बेहतर होता कि उन्हें बुननस दे दिया जाता